नमस्कार, Next9news देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। दिल्ली के मुख्यमंत्री ArvindKejriwal ईडी के नोटिस का जवाब कुछ इस तरह से देते हैं कि ईडी भी हैरान हो जाती है। दरअसल आपको बता दें कि आबकारी नीति से जुड़े धन शोधन मामले में ईडी ने arvindkejriwal को समन जारी कर आज दफ्तर में पेश होने के लिए कहा था। ता, यहां पर समय 11 बजे का दिया गया था, लेकिन देखने के लिए मिलता है कि arvindkejriwal समय से पहले पहुंच जाते हैं और अपना बयान दर्ज कर देते हैं, जिसमें वो साफ तौर पर ईडी पर ही सवाल उठाते हैं और ये कह देते हैं कि ईडी का नोटिस बीजेपी के कहने पर arvindkejriwal को भेजा गया है और ये नोटिस राजनीति से प्रेरित है। उन्होंने कहा कि ईडी ने arvindkejriwal को ये नोटिस इसलिए भेजा है ताकि वो चुनाव में प्रचार प्रसार ना कर पाएं। जहां एक ओर ईडी और सीबीआई दावा कर रही है कि आम आदमी पार्टी ने 338 करोड़ का घोटाला किया है, यहां पर सीधे-सीधे आबकारी नीति का दुरुपयोग किया गया है जिसे बंद कर दिया गया, लेकिन अब arvindkejriwal कह रही हैं कि ईडी सीबीआई केंद्र सरकार के हाथों की कठपुतली है और उन्हीं के कहने पर पार्टी के नेताओं पर छापेमारी की जा रही है। जहां एक ओर arvindkejriwal ने साफ तौर पर ईडी पर ही ये पूरा खेल पलटने का काम कर दिया, तो वहीं देखने के लिए मिलता है कि दिल्ली सरकार में मंत्री RajkumarAnand के 9 ठिकानों पर ईडी धावा बोल देती है। छापेमारी का सिलसिला अभी भी जारी है, लेकिन arvindkejriwal ने जहां एक ओर ईडी पर ही सवाल खड़े कर दिए, तो वहीं अब ईडी ने अपनी जो जांच की रफ्तार है, जो छापेमारी की रफ्तार है, उसे और ज्यादा तेज कर दिया है। देखना होगा arvindkejriwal के इस बड़े खुलासे के बाद अब भारतीय जनता पार्टी क्या करती है, क्योंकि अपने बयान में वो साफ तौर पर बीजेपी को ईडी के लिए यहां पर जिम्मेदार बताते हुए नजर आ रहे, कह रहे हैं कि बीजेपी के कहने पर ईडी ये पूरी कार्रवाई कर रही है। यानी कि चुनाव से पहले arvindkejriwal ने भारतीय जनता पार्टी पर एक बड़ा आरोप लगा दिया है ईडी सीबीआई का दुरुपयोग करने का। अब arvindkejriwal के इस बयान के बाद भारतीय जनता पार्टी के तमाम मंत्री किस तरह से प्रतिक्रिया देते हुए नजर आते हैं, ये देखना काफी ज्यादा दिलचस्प होगा। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप सभी देखते रहिए Next9news।